दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आये हैं कि आपके बालों के लिए कुछ natural conditioners और उनके बारे में आपको जानकारी देंगे आज हम दोस्तों हर किचिन में उपयोग होने वाली मैथी को कौन नहीं जानता मैथी को दही में पीस कर बालों में 10 मिनिट तक लगाने से आपके बालों में चमक आ जाएगी बालों के लिए अंडा भी एक तरह का अच्छा कंडीशनर साबित होता है कैसे दोस्तों कच्छे अंडे में बादा में लाकर बालों में लगाएं इससे आपके बाल स्वस्त और मचबूत होंगे दोस्तों ऐलोवेरा जल हर तरह से असरदार होता है बालों के लिए भी ऐलोवेरा जल कंडीशनर का बहुत अच्छा काम करता है आवले में कई तरह के पोशक तक तो होते हैं आवला पीस कर बालों में लगाएं इससे आपकी बालों में चमक आएगी अवकादो का पका हुआ फल और दही का पेस्ट बना लें और इसे बालों में 40 मिनट तक लगा रहने दें ये बालों पर अच्छे कंडीशनर का काम करता है दोस्तो नारियल के तेल में विटमिन E की कैपसूल को मिलाकर जार में रख लें और ध्यान लखें कि ये जार एर टाइट हो शैंपू करने से पहले तेल को अपने स्कैल्प और बालों पर लगाएं और फिरे से दो लें आप चाहें नारियल के तेल के जिए बादाम के तेल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों बालों में चमक के साथ नमी यानि की मॉस्चर देने के लिए आप मेहनी में दही मिलाकर अपने बालों में लगाएं आपको बहुत चली अच्छे रिजल्ट मिलेंगे एक कब शहर में ओलिव ओयल को मिलाकर बालों में लगाएं तीस मिनिट बाद बालों को शैंपू से धोलें इससे आपके बाल स्वस्त मजबूत और शाइनी होंगे दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसे अपने फ्रेंट्स में शेयर जरूर करें आप सभी लोग अपना ख्याल रखेगा मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में